दोस्तों, अगर आप Realme phones के यूज़र हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, Realme के फ़ोन्स काफ़ी तेज़ी से ब्लास्ट हो रहे हैं और ब्लास्ट होने के कई रीजंस भी हैं और ना सिर्फ नए स्मार्टफोन बल्कि पुराना मिड रेंज सारे फ़ोन्स जो है, सभी जो भी कैटेगरी के फ़ोन्स है, चाहे आपके लोअर फ़ोन हो एंट्री लेवल का या फिर आपका मिड रेंज हो या फिर आपके पास फ्लैगशिप फ़ोन्स भी है तो वो भी ब्लास्ट हो रहे हैं। प्रूफ के साथ आपको बताएंगे, तो ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखिए और कैसे आप इस ब्लास्ट को भी रोक सकते हैं, थोड़े बहुत इसको कम कर सकते हैं, ये भी बताएंगे आज ही के इस वीडियो में। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, तो ध्यान से वीडियो को पूरा देखिए। प्रूफ के साथ आपको बताएंगे कि किस तरह से Realme के अभी चाहे एट सीरीज़ के फ़ोन हो, सिक्स सीरीज़ के फ़ोन हो, XT हो, एक्स सेवन सीरीज हो, GT मास्टर एडिशन हो, सब कोई ब्लास्ट हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Realme 6 Pro है जो कि कल ही ब्लास्ट हो गया केरला में, जब एक यूज़र अपने जेब में फ़ोन रखकर स्कूटी पे सवार हो रहा था तभी ये ब्लास्ट हो गया। हालांकि इसमें उसके जांघों में और हाथ में जो है नुकसान पहुंचा है और ऐसे में जब आप टहल रहे हो तो हो सकता है थोड़े से ही प्रेशर पड़े होंगे और ऐसे में ये Realme 6 Pro जो है ब्लास्ट हो गया। चार्जिंग में होता तो वो अलग बात थी, लेकिन जेब में भी फ़ोन यहाँ पर ब्लास्ट हो रहे हैं। और यहाँ पर इससे पता चलता है कि Realme की जो फ़ोन्स हैं उसकी क्वालिटी किस तरह की होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि सिर्फ Realme 6 Pro के ब्लास्ट हो जाने से, वैसे तो बहुत सारे कंपनियों के फ़ोन ब्लास्ट होते हैं, तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि सिर्फ 6 Pro ही ब्लास्ट हुआ है। Realme के आए दिन जो है फ़ोन ब्लास्ट होते ही रहते हैं। चलिए हम आपको कुछ प्रूफ आपके सामने दिखाते हैं जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से Realme के फ़ोन्स जो है वो काफ़ी तेज़ी से ब्लास्ट हो रहे हैं, चाहे वो चार्जर ही क्यों ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 घंटा पहले Realme 6 Pro और 28 दिसंबर का ये टेलीग्राम सॉरी यहाँ पर ट्विटर हैंडल पर जो ट्वीट किया गया वो देख सकते हैं। Realme XT में ब्लास्ट देखने को मिला जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगले डिवाइस की अगर हम बात कर लेते हैं तो Realme के फ़ोन्स ही नहीं बल्कि यहाँ पर आप देख सकते हैं Realme के जो डार्ट चार्जर है जो कि फास्ट चार्जर होते हैं, इसमें भी जो है एक्सप्लोजन हो रहा है, ये भी ब्लास्ट हो रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 जनवरी को और 12 नवंबर 2021 को Realme 8 में जो है ब्लास्ट की घटना हुई, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। वहीं पे अगर हम अगले डिवाइस की बात कर ले तो Realme 8 के चार्जर में ब्लास्ट हुआ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। मतलब explosive charger, explosive phones Realme की तरफ से यहाँ पर आप देख सकते हैं। Realme GT master edition भी पीछे नहीं है, उनतीस दिसंबर को इस डिवाइस में भी ब्लास्ट हो गया जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और वहीं पे अगले डिवाइस की बात करें तो ये है Realme X7 Pro जिसमें ब्लास्ट हुआ था और ये 10 जनवरी की ट्वीट है। और वहीं पे अगले डिवाइस की मैं बात करूं तो Realme 5i में 4 जनवरी को ब्लास्ट हुआ, यानी कि देश के कई हिस्सों में ब्लास्ट की घटनाएं लगातार आ रही है। वहीं पे अगला डिवाइस होगा आपका Realme 5 जिसमें ब्लास्ट हो गया है और वहीं पे बात करें आखिर में तो Realme 6 भी पीछे नहीं है। Realme 6 में भी एक चार सितंबर को ब्लास्ट की खबरें आई है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं ओवरऑल कि Realme के जिन फ़ोन्स में अभी ब्लास्ट की खबरें आ रही है वो सिर्फ वजह एक नहीं हो सकता है, लेकिन फ़ोन्स बहुत ज़्यादा है और ब्लास्ट की घटनाएँ अलग अलग होती हैं। कहीं पे चार्जर ब्लास्ट हो रहा है तो कहीं पे फ़ोन ब्लास्ट हो रहा है, कभी राइडिंग के दौरान तो कभी चार्जिंग के दौरान तो कभी ऐसे ही फ़ोन ब्लास्ट हो जाती है, कभी गाना सुनते हुए तो कभी कभी जो है यूँ ही रखे हुए ही फ़ोन ब्लास्ट हो रही है। तो अगर आप Realme फ़ोन्स के यूज़र हैं तो थोड़ा सोच समझ के फ़ोन को यूज़ करिएगा। वैसे तो मेरे पास पाँच छः Realme के फ़ोन्स हैं, लेकिन इस घटना को सुनने के बाद कम से कम मैं अपने बेड पे तो इन फ़ोन्स को रखने वाला नहीं हूँ। और कभी भी आप अगर चार्ज चार्जर यूज़ करते हैं ना दोस्तों, तो जैसे ही फुल चार्ज होती है ना, हालांकि charging protection, over charge protection दिया जाता है, फिर भी फ़ोन ब्लास्ट हो रहे हैं, इसको इग्नोर नहीं किया जा सकता है। इसीलिए अगर आप फ़ोन को चार्ज में लगाते हैं तो कम से कम बेड पर मत रखिए, अपने तकिए के आसपास मत रखिए, कहीं ये तकिया के नीचे आ गया, दब गया तो ऐसे में ब्लास्ट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। फ़ोन को ज़्यादा देर तक चार्ज नहीं करिएगा, क्योंकि फ़ोन ही नहीं चार्जर भी ब्लास्ट हो रहे हैं, तो बेहतर होगा कि जैसे ही कंप्लीट हो जाए चार्जिंग, आप जो है अपने फ़ोन को यहाँ पर चार्ज से हटा के चार्जर को भी अपने प्लग से रिमूव कर दिए। और साथ ही साथ एक काम और करिए कि ओवर हीटिंग जब हो डिवाइस आपका, तब आप कुछ देर के लिए फ़ोन को ऐसे ही छोड़ दीजिए। गेमिंग वगैरह ये सब करते हैं तो, हालांकि जो है गेमिंग फ़ोन ही नहीं बल्कि कैमरा सेंट्रिक फ़ोन भी ब्लास्ट हो रहे हैं, तो इससे ये भी नहीं कहा जा सकता है कि गेमिंग करते हुए हीट होती है और ऐसे में ब्लास्ट हो जाती है। ब्लास्ट के जो है कई प्रकार है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आप Realme phones के यूज़र हैं तो कम से कम सेफली यूज़ करिए Realme के फ़ोन्स को, खासकर क्योंकि ज़्यादातर ब्लास्ट की खबरें Realme के फ़ोन्स में ही आ रही है। तो ओवरऑल ये थे एक इंपॉर्टेंट अपडेट Realme को लेकर कि Realme के जो सारे हर कैटेगरी के फ़ोन्स हैं वो अभी ब्लास्ट होने की खबरें आ रही है लगातार में। इसलिए Realme के फ़ोन्स अगर आप यूज़ करते हैं तो थोड़ा सोच समझ के यूज़ करिएगा। और बाकी Realme भी इस पर मैं तो कंपनी से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि थोड़ा इसको जो है अच्छे तरह से टेस्टिंग करके लॉन्च की जाए। ज़्यादा फ़ोन रिलीज़ करने के चक्कर में ऐसा नहीं है कि आप क्वालिटी ही लॉस कर दें, तो ऐसे में जो है आपके सेल्स पे, आपके मार्केटिंग पे भी यहाँ पर बुरा असर पड़ने वाला है। तो ओवरऑल आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.